स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे योटूब चैनल पर तो आज क्लास 12 के भौती विज्ञान अभ्यास 6 में आज हम लोग पढ़ेंगे सौब प्रेरक ततो का स्रेणी करम सयोजन के सुत्र का निगमान मतलब सौब प्रेरक ततो होते हैं उनका स्रेणी करम में आज जोड़ा जाएगा और उनका तुल जो है प्रेरक ततो कितना होता है आज इस वीडियो में सीखेंगे और एक एक लाइन आप लोग सभी विद्यार् तो यहां पर एक चित्र बनाए जाएगा जो स्रेडी करम जो है सयोजन रहेगा तो यहां पर जो जोड़ा जा रहा है इसका नाम है प्रेयरक्ता तो यहां एक प्रेयरक्ता तो लिया है फैंसे यहां पर एक और ले सकते हैं दो हो जाएगा फैं यहां पर तीन यहां पर मतलब तीन जो है प्रेयरक्तत तोको लिया गया है और यहाँ पर क्या लगा है बैट्री लगा हुआ है तो यहां पर जो तीन जो है क्या है जोड़ा गया है तीन जो है प्रेरक्ततों है और किस करम में जोड़ा गया है तो स्रेडी करम में जोड़ा गया है स्रेडी करम का मतलब होता है कि इसका दूसरा सीरा ते इसका पहला सीरा इसका पहला सीरा से जोड़ते चले जाते हैं तो इस करम को क्या कहा जाता है स्रेडी करम कहा जाता है तो यहां पर कितने स्रेडी करम में यहां पर प्रेरख्टतों हैं तो तीन है तीनो का नाम क्या क्या है यल वन है यल टू है और यल थिरी है और इसमें जो चुमकी फलक्स जो है इसमें अगर पुछाए चुमकी फलक्स कितना है तो कहेंगे इसमें फाई वन है और इसमें क्या है तो कहेंगे फाई टू है और इसमें क्या है जो है फाई थिरी है और इसमे धारा याद रखेगा तीनों में जो है तीनों में जो धारा क्या होता है समान होता है मतलब स्रेडी करम में धारा का मान क्या होता है बराबर होता है यह तीनों परिपत में धारा कितना है तो तीनों परिपत में धारा जो है आई है तो यहां लिख लेंगे माना तीन जो है माना तीन प्रे रखता तो कितने प्रे रखता तो है माना लिखेंगे तीन प्रे रखता तो जो है किस करम में जुड़े है तो लिखेंगे तीन प्रे रखता तो जो है यल वन है और कौन है यल टू है और क्या है यल थिरी किस करम में जुड़े हुए है तो लि तेन जो है प्रे रखता तो जो यल वन यल टू यल थरी जो इस रेनिक करम में जुड़े हैं इसमें चुमकी फलक्स अब इसमें देखेंगे चुमकी फलक्स कितना है तो लिखेंगे इसमें चुमकी फलक्स जो है क्या क्या है तो चुमकी फलक्स जो है फाई वन का लिखेंगे हैं तथा तथा लिखेंगे तथा इसमें बहने वाली धारा लिखेंगे इसमें बहने वाली धारा क्या है तो लिखेंगे इसमें बहने वाली जो धारा है वो आई है बहने वाली धारा क्या है धारा आई क्या है समान है समान मिंस क्या होगा बराबर तो यह मतलब तीनों में जो धारा है वो क्या है बराबर है तीनों में इसमें जो है धारा आई है इसमें भी धारा आई है और इसमें भी धारा क्या है आई है क्योंकि स्रेडी करम में धारा कामान क्या होता है बराबर होता है याद रखे रहिएगा कि स्रेडी करम में धारा कामान क्या होता है बराबर होता तो अब यहां के जो माना लिखने के बाद से अब यह लिखेंगे पहले प्रेरक्ततों में चुमकी फलक्स कितना होता है और तीसरे प्रेरक्ततों में चुमकी फलक्स कितना होता है अब यहां नोट करते चलेंगे यहां लिखेंगे पाहले प्रेरक्ततों में चुमकी फलक्स तो पाहले प्रेरक्ततों में चुमकी फलक्स कितना होता है तो चुमकी फलक्स का सुत्र क्या होता है तो चुमकी फलक्स का सुत्र जो है पिछले वीडियो में बताए गया था कि गरंतिताओं की संख्या के अंतरगत प्रेयरक ततों में इसी तरह लिखेंगे दूसरे प्रेयरक ततों में अब यहां लिख लेंगे दूसरे प्रेरक्ततों में चुमकी फलक्स है तो इसमें कितना हो जाएगा तो इसमें लेखेंगे चुमकी फलक्स है इसको किस से देखाएंगे तो इसको फाइटू से देखाएंगे तो चुमकी फलक्स हो जाएगा और यहां फाइवन जो था तो क्य और हाई टू बराबर क्या बनेगा तिया बनेगा एयनल टू आई बन जाएगा तिया चुमकी फ्लक्स फाई-बन पहले के लिए हो गया और यह किसे के लिए हो गया अब दूसरीं के बाद से फ्याज लिखेंगे आप तीसरे क्या लिखेंगे तीसरे प्रेरक्ततों में चुमकी फलक्स है तो अब तीसरे प्रेरक्ततों में चुमकी फलक्स किसे देखाएंगे यहां पर तो लिखेंगे चुमकी फलक्स लिखने के बाद से फाई थिरी क्या लिखेंगे फाई थिरी हो जाएगा और फाई थिरी का सूतर क्या बन जाएगा यल थिरी आई हो जाएगा तो समझ में आ रहा होगा पहले प्रेता तुम्हें चुमकी फलक्स क्या बना फाई वन बराबर यल वन आई फाई टू बराबर यल टू आई और फाई थिरी बराबर क्या हो जाएगा यल थिरी आई हो जाएगा अब यहां पे लिखेंगे कूल चुमकी फलक्स क्या लिखेंगे कूल चुमकी फलक्स अब तीनों को क्या करेंगे जोड लेंगे कुल का मतलब होता है इसमें मतलब तीनों को क्या करेंगे जोड लेंगे अगर चाहे आप एक और भी जोडना चाहते हैं तो यहाँ एक और भी जोड सकते हैं तो वहाँ पर आपका लिखना पड़ेगा तब चौथे प्रेखत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत् तो यहां लिख लेंगे कूल चुमकी फलक्स किसे देखाएंगे कूल चुमकी फलक्स को फाई से देखाएंगे किसे देखाएंगे फाई बराबर क्या बन जाएगा तो फाई बराबर होगा फाई वन होगा और क्या हो जाएगा फाई टू होगा और क्या बनेगा फाई थिरी ह कुल का मतलब क्या होता है तीनों को क्या कर लेंगे जोड लेंगे अब यह तीनों का मान इसमें रख लिया जाएगा तो फाई बराब फाई वन का मान कितना है तो फाई वन का मान है यल वन आई है फाई टू का मान क्या है यल टू आई है और फाई थिरी का क्या है यल थिरी आ तो यह लवन आई प्लस यल टू आई प्लस यल थिरी आई हो गया यह किस का मान भरे हैं तो फाई वन का मान भरे हैं यह फाई टू का मान भरे हैं और यह फाई थिरी का मान भरे हैं और यह मान कहां से भरे हैं तो यह जो मान निकला है फाई वन फाई टू फाई थिरी यह मान क फाई वा क्या होता है यल आई और ये कैसे सुत्र बना है तो गरंतिताओं की संख्या जो होता है क्या होता चालक में बहने वाली धारा के क्या था अनकर्मान पाती होता है जो पिछले वीडियो में बताया गया था तो यह फाई बराबर क्या बना है यल आई है अब फाई को अ होगा िल थिरी हो जाएगा इसमें से तीनों में दिकान लिया है अब यहांपर अब कार देंगे आई को कार दीजे तो कटने की बाद से बचेएगा क्या थो बचेएगा फ़िछ प्रेरक्त वर्प्लस qnl3 यह कीने का सुत्र आगया तो यह स्रेडी करम में प्रेरक्ततों का सुत्र आ गया तो समझ में आ गया होगा कि ये सुत्र कैसे निग्मन किया गया है बहुत आसान भी थी से बताया गया है जिसे आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो यहां पर इसका result का आएगा अब यहां पर क्या पर इसके बारे में नोट करेंगे उसके अलग है उसके अलग है उसके अलग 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 प्रेरकततों के योग के बराबर होता है योग के क्या होता है बराबर होता है बराबर होता है तो समझ में आ गया होगा यह कैसे लिखे हैं यहां से नोट किया गया है कि जो स्रेडी करम में जो तूल जो है प्रेयरक्ततों उसके अलग अलग जो है प्रेयरक्ततों के योग के क्या योग मन क्या होता है जोड होता है जोड के बराबर होता है तो आज का पढ़ाई क्या हुआ है तो सो प्रेयरक्ततों का जो है स्रेडी कर करम संयोजन आज जो बताया गया है तो आज का पढ़ाई कैसा था आप सभी विद्यारती जरू कमेंट कीजेगा वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल पर दी आप पहली बार आयोंगे तो चैनल को सस्क्राइब और घंटी दवाना मत भूलिएगा क्योंकि यह लाइब क्लास आप सभी विद्यारती जरूर देखिएगा तो आज के पढ़ाई जो है इतना ही रहेगा मिलते हैं अब अगले भाग में तब तक के लिए सभी विद्यारतीयों को नमस्कार